हेलो फैंस आज की इस वीडियो में हम लाइज सीखेंगे प्रैगनेंसी टेस्ट को कैसे करना चाहिए और हम सीखेंगे कि प्रैगनेंसी टेस्ट में क्या डेटेक्ट करना रहता है और कभ यूरिन आपको लेना चाहिए कब urine test आपको यानि pregnancy test करना चाहिए सबसे पहले हम समझेंगे urine test कैसे करना चाहिए चलिए शुरू करते हैं यहाँ पर basically आपको इस packet से card को बहार लिकाल लेना है जैसे कि मैं यहाँ पर निकाल रहा हूँ और इस तरीके से आपको card बहार निकाल लेना है यह हम card बहार निकाल दिया है और इसमें एक dropper निकलता है यह हमने रख दिया है एक side में और यहाँ पर एक card है और इस card को हमने रख देना है नीचे और मेरे पास एक dropper है इस dropper से हम यहाँ से urine लेंगे urine आपको basically शुभा की लेनी चाहिए यह first urine अगर आपको मिल जाती है तो ठीक है नहीं तो second and third urine का भी हम urine test कर सकते हैं लेकिन जैसे जैसे daytime आपका बढ़ता चला जाएगा यानि कि दुपहार बढ़ता चला जाएगा 10 बजे 12 बजे इवनिंग में तो उसमें क्या होता है आपके urine में HCG का level कम हो जाता है HCG यानि कि human coronionic gonorotropic hormone यह आपको basically test करना रहता है urine pregnancy test में यह card आप देख रहे हैं यहाँ पर कोई भी line नहीं है और इस test में हम समझेंगे अगर किसी को एक line के साथ में एक हलकी गुलावी line आजाती है तो इसका क्या मतलब होता है सबसे पहले हमें करना यह है इसमें से 2 drops योनिल ले लेना है और इसमें हमें 2 bone डाल देना है जैसे ही हम इसमें 2 drops डालेंगे तो यहाँ पर हमें results देखने को मिल जाएगा अगर इसमें एक वी line नहीं आती है इसका मतलब होता है कि card खराब हो सकता है और यहाँ पर आप देख रहे हैं अगर एक line आती है इसका मतलब होता है control होना माल लेजिए अगर किछे को 2 line आती है एक सहील pink line आती है दूसरी हलकी pink line आती है इसका मतलब होता है कि हो सकता है आपके test खराब हो या फिर हो सकता है कि आपने time से पहले pregnancy test किया हो Pregnancy test करने के लिए आपको कम से कम LMP, last LMP के बाद में 7 दिन या फिर 15 दिन का weight करना चाहिए उसके बाद ही आपको सही से results देखने को मिलेगा इस card का result देखे देखने को मिल गया है हमें यहाँ पर एक line देखने को मिल रही है यहाँ पर लिखा हुआ है C सबसे पहले लिखा हुआ है उपर C और यहाँ पर लिखा हुआ T C का मतलब होता है control और अगर यहाँ पर T पर भी line आती है इसका मतलब है कि यह test positive है मान लिजीया card में एक भी line नहीं है इसका मतलब हो सकता है card खराब हो या फिर हो सकता है आप ने कीसे गलत तरीके से test किया हो तो आज हमने जाना है pregnancy test को घर पर कैसे आप कर सकते हैं ध्यान रखें अगर pregnancy test करते समय अगर आप पहली urine लेते हैं तो ज्यादा वेटर है नहीं तो second थर्ड urine से आप कर सकते हैं इसके बाद आपको ध्यान रखना है लास्ट LMP के बाद में कमसे कम साथ दिन या पंदर दिन का वीट करना चाहिए जिससे आपके बलड में HCG का लेवल थोड़ा सा नॉर्मल हो जाए HCG normal हमारा जो बच्छा डेवलप होता है placenta करें पर cells होती है वहां से डेवलप होता है जब यह डेवलप के blood में आजाता है और blood से यह urine में आजाता है यानि पिशाप में आजाता है और इस card से हम उसी का पता लगाते है HCG का जब HCG इसमें पता लगाया जाता है इसका मतलब है यहाँ पर दो लाइन आजाएंगे और HCG यानि नहीं आएगा तो इसका मतलब है कि एक लाइन यहाँ पर कंट्रोल देखने को मिलेगा दो लाइन यानि पॉजिटिव एक लाइन यानि की निगेटिव आई होप कि वीडियो से आपने बहुत कुछ सेखा होगा मैं फिर मिलता हूँ इसी तरह कि किसे नई वीडियो में तब तक के लिए वीडियो को लाइक जरू केज़े अपने दूस्तों के शेयर केज़े थैंक्यो हो बाचेंग